नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, साल 2021 में Karwa Chauth कब है और किस रंग का कपड़ा ना पहने, क्या किसी को ना दें और क्या खरीदारी करें और क्या ना खरीदें, साथ ही साथ आपने पत्नी को यह उपहार कभी मत देना। और क्या है Karwa Chauth का शुभ मुहूर्त, कब चांद निकलेगा, जानिए सब कुछ इस वीडियो में। दोस्तों, Karwa Chauth का त्यौहार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। Karwa Chauth का व्रत इस साल 2021 में रविवार के दिन यानी कि 24 अक्टूबर को मनाया जाएगा। आपको बता दें कि सुहागिन महिलाओं को Karwa Chauth का इतिहास बड़े ही बेसहार से रहता है। Karwa Chauth पर सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं। Karwa Chauth के लिए महिलाएं महीने भर पहले से ही तैयारियां करना शुरू कर देती हैं। इसके साथ ही इस व्रत को कुंवारी लड़कियां अच्छे वर की कामना के लिए भी व्रत रखती हैं। यह व्रत सूर्य उदय से पहले ही शुरू हो जाता है और चांद निकलने तक रखा जाता है। महिलाएं चांद निकलने के बाद ही इस व्रत को करती हैं और शाम के समय चंद्र निकलने से एक घंटा पहले ही शिव पार्वती तथा गणेश जी की पूजा की जाती है। इस बार 2021 में Karwa Chauth की पूजा का शुभ मुहूर्त है शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर उनसठ मिनट तक, क्योंकि यह व्रत माँ गौरी से संबंधित है और शास्त्रों में लिखा है मुहूर्त के अनुसार पूजा पाठ करने से पूजा में अगर किसी एक चीज की भी कमी हो जाती है तो पूजा असफल नहीं मानी जाती, इसलिए मुहूर्त में ही करे पूजा पाठ, Karwa Chauth का व्रत सफल माना जाएगा। दोस्तों जी, जरूरी बातें। नंबर वन, Karwa Chauth के लिए किस रंग का वस्त्र पहनना चाहिए? सुहागिन महिलाओं को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि लाल रंग का कपड़ा Karwa Chauth के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। लाल रंग का कपड़ा खूबसूरत में चार चांद लगा देती है और सकारात्मक ऊर्जा के लिए लाल रंग का कपड़ा सबसे अच्छा माना गया है। वहीं हरा, गुलाबी, पीला आदि भी पहना जा सकता है। दोस्तों नंबर टू, दोस्तों खास तौर पर Karwa Chauth के दिन पति अगर अपनी पत्नी को उपहार देना चाहता है तो यह चीज़ें कभी न दें, जैसे कि धारदार चीज़ें, जूते चप्पल और सफ़ेद कपड़ा दे। इन चीज़ों को उपहार के तौर पर गलती से भी न दें। पति अगर Karwa Chauth के दिन लाल रंग का कपड़ा या कोई भी लाल वस्तु उपहार में दे तो अति उत्तम माना जाता है। दोस्तों नंबर थ्री, और खास तौर पर Karwa Chauth के दिन सुहागन महिलाएं अपनी ये चीज़ें कभी भी गैर महिला को न दें, जैसे कि माँ का सिंदूर, गले का मंगलसूत्र, दुल्हन का जोड़ा या कोई भी मेकअप का सामान कभी भी शेयर ना करे गलती से भी। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके रिश्तों पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है, इसलिए हो जाए सतर्क। और दोस्तों नंबर फोर, Karwa Chauth पर उपहार के तौर पर अपनी माँ को कोई भी वस्त्र अवश्य दें। ऐसा करने से माँ का आशीर्वाद प्राप्त होता है, वह दाम्पत्य जीवन सुख में रहता है। दोस्तों मान्यता है कि यह व्रत शक्ति स्वरूपा देवी माता पार्वती ने भोलेनाथ के लिए रखा था। इसी व्रत से उन्हें अखंड सौभाग्य प्राप्ति हुई थी। अगर आप चाहते हैं माता पार्वती का आशीर्वाद पाना और अखंड सौभाग्यवती बनने का वरदान, तो कमेंट बॉक्स में माता रानी तेरी माता पार्वती तेरी सदा ही जय हो, जगत जननी माँ के लिए एक लाइक तो बनता है।